हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। ये कोई पहली बार नहीं हुआ है कि जब China Arunachal को अपना ही टेरिटरी का हिस्सा मानता है। लेटेस्ट इसी चीज में क्या होता है कि China Arunachal में कुछ हिस्सों का नाम अपने हिसाब से वो रख देता है। इसके पहले भी जिस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ India और गवर्नमेंट ऑफ China दोनों बढ़ चढ़कर एलएसी रीजन के आसपास इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर रहे हैं और गालवान वैली के बाद अब तक लगभग कुछ 20 से 21 रा-, high level rounds of conversation हो गए हैं। उसके बाद भी जो एस्केलेशन है, टेंशन है, वो कम होता हुआ नहीं दिख रहा। तो ऐसे छोटे बड़े हमारे पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिसको देख के हम ये कह सकते हैं कि भारत और China के बीच में जो स्थिति है वो अभी भी तनावपूर्ण है। इस वीडियो में हम कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से भारत और China के बीच में एलएसी रीजन के आसपास जो डिस्प्यूट है उसके बारे में हम जानेंगे, क्योंकि भारत और China के बीच में एलएसी रीजन का जो डिस्प्यूट है ये अपने आप में एक बहुत ही लंबा चौड़ा टॉपिक है जिसको कि शायद ही किसी एक वीडियो में समेटा जा सकता है। आज हम इस वीडियो में ये भी जानेंगे कि जब China ने ऑफिशियली Arunachal के कुछ हिस्सों का नाम अपने हिसाब से रख दिया तो उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ India का क्या रिएक्शन आया। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। वैसे तो भारत और China के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट हम कह सकते हैं कि 1947-48 से ही शुरू हो जाता है और ये एरिया लगभग 1950s के आसपास से ही China के कंट्रोल में आ जाता है। उसके बाद 1962 में भारत और China के बीच में जो वॉर होता है उस वक्त से ये एरिया कंप्लीट तरीके से China ये डिक्लेयर कर दिया है कि ये उनका ही एरिया है। हालाँकि यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ India ये कहते हैं कि इस एरिया को इलीगल तरीके से ऑक्यूपाई करके रखा गया है China के द्वारा। इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और अक्साई चिन दोनों भारत का इंटीग्रल पार्ट है और सभी हिंदुस्तानी मेरी तरह इसको भारत का अपना इंटीग्रल पार्ट मानते हैं। उसके अलावा ये कोई पहली बार नहीं हुआ कि जब China ये क्लेम कर रहा है कि लद्दाख हो गया या Arunachal हो गया या इसके आसपास के जो एरियाज हैं वो उनका ही है। इनफैक्ट China बढ़ चढ़कर ये भी क्लेम करता है कि वैसे एरियाज जो रशिया का हिस्सा है उसे भी वो अपना ही हिस्सा मानता है। पिछले साल 2023 में China एक मैप रिलीज करता है जिसमें वो अपने हिसाब से अलग-अलग देशों का जो एरियाज है उसको अपना हिस्सा मानना वो शुरू कर देता है। जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि China और रशिया के बीच में भी बॉर्डर डिस्प्यूट है और China और रशिया के बीच में जो रिलेशन है वो ऐसा लग सकता है कि वो अच्छा है लेकिन वो अच्छा नहीं है। एक चीज I am sure कि आप लोगों ने भी ये नोटिस किया होगा कि जहां जहां पे ब्रिटिशर्स रूल किए हैं उन सब एरियाज में बॉर्डर को लेके डिस्प्यूट है और हम कह सकते हैं कि लगभग लगभग 95% एरियाज में जहां जहां ब्रिटिशर्स ने रूल किया है वहां वहां वो बॉर्डर डिस्प्यूट को छोड़ के आए हैं। भारत और China के बीच में भी कुछ ऐसा ही है जहां पे 1914 में शिमला कन्वेंशन किया जाता है और ईस्टर्न सेक्टर में यानी कि जो Arunachal का जो हिस्सा है वहां पे एक बॉर्डर लाइन को ड्रॉ किया जाता है जिस बॉर्डर लाइन का नाम मैकमोहन लाइन है। और ये मैकमोहन कौन थे, तो ये भारत में फॉरेन सेक्रेटरी थे। तब क्योंकि भारत में ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे तो इनका जो एक्चुअल डेजिग्नेशन था वो था British Indian foreign secretary sir Henry McMahon, और वो अपने हिसाब से इस बॉर्डर को ड्रॉ कर देते हैं। लेकिन जैसे ही भारत आज़ाद होता है और China में कम्युनिस्ट सरकार आती है तो लगभग हम कह सकते हैं कि 1950s के आसपास से ही जो China है वो जितने भी जो ट्रीटीज या जितने भी जो साइन या अग्रीमेंट किए गए थे बॉर्डर को लेके, China सबको मानने से इनकार कर देता है और वो ये कहता है कि भारत और China के बीच में जितने भी जो बॉर्डर्स हैं उसको दोबारा से हमें रिकंसिडर करना है, उसे दोबारा से हमें नापना है और हम जो बॉर्डर बनाएंगे उसे हम अपने हिसाब से बनाएंगे। लेकिन यहाँ पे ऐसा देखा गया कि China बढ़ चढ़कर बहुत सारे एरियाज जो उसका कभी था ही नहीं उसे भी वो क्लेम करता है। एज ए रिजल्ट क्या होता है कि भारत और China के बीच में कोई एक म्यूचुअल अग्रीमेंट नहीं बन पाता है। एज ए रिजल्ट आज भी जो हमारा China के साथ बॉर्डर लगता है उस रीजन को हम कहते हैं LAC। और भारत के हिसाब से China और भारत का जो LAC है वो लगभग 4000 किलोमीटर का है, लेकिन वहीं China कहता है कि भारत और China का जो LAC है वो लगभग 2000 किलोमीटर है। इसको हम रफली कुछ इस तरीके से मान लें कि बहुत हद तक जो भारत का टेरिटरी है China उसको भी अपना ही हिस्सा मानता है। एक रिसर्चर या एक प्रोफेसर हम कह लें जिनका नाम है जैंग योंगपैन, माफी चाहूंगा अगर मैं इस नाम को रॉन्ग प्रोनाउंस कर रहा हूं तो, ये Chinese academy of social sciences में रिसर्च करते हैं और में भी पढ़ाते भी होंगे। उन्होंने ग्लोबल टाइम्स को पिछले साल एक इंटरव्यू दिया था जहां पे वो ये कहते हैं कि जो अरुणाचल है उसको China अपने हिसाब से नाम दे रखा है जैंगनैम, और साथ में ये भी कहते हैं जैंग कि China के पास वो पूरा अधिकार है जिस अधिकार के तहत वो अरुणाचल का नाम अपने हिसाब से रख सकता है। तो बढ़ चढ़ कर इनका क्लेम ये है कि अरुणाचल जो था वो हर वक्त China का ही हिस्सा था। और अपनी बात को ये प्रूफ करने के लिए कहते हैं कि तवांग में जो मोनेस्ट्रीज हैं या जो तिब्बत में मोनेस्ट्रीज हैं उन सब मोनेस्ट्रीज के साथ China का बहुत ही हिस्टोरिकल कॉन्टैक्ट रहा, रिलेशन रहा। हालांकि China का जो लॉजिक है वो चाइनीज के अलावा किसी और को समझ में नहीं आता है कि किसी जगह पे अगर आप जा रहे हैं या किसी जगह से अगर आपका रिलेशन है तो उसको आप किस बेसिस पे ये क्लेम कर सकते हैं कि वो जगह आपका ही हिस्सा था। ये टाइम्स डॉट कॉम का आर्टिकल है। अगर आप इस आर्टिकल को पूरा पढ़ेंगे तो इसमें बहुत ही साफ और स्पष्ट तरीको, तरीके से लिखा गया है एक्सपर्ट्स के द्वारा कि जो आज का बॉर्डर का डेफिनेशन है वो आज के 300 या 400 साल पहले नहीं हुआ करते थे और पहले कहीं पे भी स्ट्रिक्ट बॉर्डर का जैसा कोई डेफिनेशन नहीं हुआ करता था। और ये जो फिनोमिना है ये खास करके हम कह सकते हैं कि 1750 से आया है। सो इन अ वे बॉर्डर हुआ करता था, लेकिन जो आज का बॉर्डर का डेफिनेशन है वैसा कोई डेफिनेशन नहीं हुआ करता था। और जो China के द्वारा जो ये कहा जाता है कि तवांग या तिब्बत या बहुत हद तक अरुणाचल उनका हिस्सा था, ये सिर्फ उसी आइडिया को बेस बना रहे हैं जैसे कि अगर कहीं पे दो देशों के बीच में या कहीं पे दो जगहों के बीच में अगर व्यापार होता है तो कुछ सालों के बाद आप ये क्लेम करना शुरू कर दें कि क्योंकि हमारा उस जगह से हिस्टोरिकल कॉन्टैक्ट है, इसलिए वो एरिया भी हमारा है। अब ये दोहराने की जरूरत तो है नहीं कि अरुणाचल भारत का एक इंटीग्रल पार्ट था, आज भी है और आगे भी रहेगा, भले China या कोई और देश किसी और नाम से अरुणाचल को पुकारे। जैसे ही ये बात पब्लिक डोमेन में आता है कि China कुछ एरियाज का नाम अपने हिसाब से वो रख देते हैं, वैसे ही गवर्नमेंट ऑफ India का काफी स्ट्रॉन्ग रिएक्शन आता है और China के द्वारा इस एक्शन को काफी सेंसलेस बताया जाता है और साथ में ऑफिशियली ये भी कहा जाता है कि अरुणाचल भारत का एक इंटीग्रल और inalienable पार्ट है। इसके पहले भी China 2017 में अरुणाचल में कुछ छह जगहों का नाम अपने हिसाब से वो रखता है। उसके बाद 2021 में China दोबारा एक दूसरा लिस्ट रिलीज करता है जहां पे 15 और जगहों का नाम अपने हिसाब से रखता है। उसके बाद 2023 में China तीसरा लिस्ट रिलीज करता है। इसके पहले भी जिस तरीके से हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा टनल्स वगैरह का इनॉग्रेशन किया गया है, China इन सब एक्शंस को देख के काफी खफा रहता है और वो ये बार बार क्लेम करता रहता है कि Arunachal Pradesh China का एक इंटीग्रल पार्ट है। इन अ वे ये हम कह सकते हैं कि भारत और China के बीच में जो रिलेशन है वो कम से कम आने वाले पाँच सालों में तो कहीं से भी सुधरता हुआ नहीं दिख रहा है, क्योंकि जब तक लीडरशिप चेंज नहीं होता है तब तक जो आइडियाज होते हैं वो भी नहीं बदलते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो माफी चाहूंगा। अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.